प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। ऑनलाइन कक्षाओं के अंतर्गत हम पढ़ रहे हैं घनानंद के बारे में। हिंदी साहित्य के रीतिकालीन रीति मुक्त काव्य धारा के कवि घनानंद और घनानंद कवित में से लिए गए कवित और सवैये, उनमें से हम कवित और सवैयों का अध्ययन कर रहे हैं। यहाँ घनानंद जी एक विरहिणी नायिका के द्वारा जो उल्हाना दिया गया है, उस उल्हाने का भावपूर्ण चित्रण प्रस्तुत किया है। यहाँ विरहिणी नायिका अपनी सखी से कहती है कि जिससे प्रेम किया, वही प्रेम व्यवहार में एकदम निष्ठुरता का परिचय दे रहा है तो फिर हृदय की विरह वेदना को किसे बताया जाए, किसे व्यक्त किया जाए, उसी से संदर्भित ये पद है कि जासो प्रीति ताई निठुराई सो निपट नेह, कैसे करे जिए जरन सो जताइए। महानिर्दयी दई कैसे के जीवाऊं जी, वेदना की बड़वारी कहाँ लो दुराइए। दुख के बखान करी बेको रसना के होती, ऐप से कहूँ वाको मुख देखन न पाइए। रैन दिन चैन कोन लेस कहूँ पइये भाग, आपने ही ऐसे दोष काई धो लगाइए। <clears throat> विरहिणी नायिका अपनी सखी से कहती है कि जासो प्रीति ताई निठुराई सो निपट ने, कि जिसने जिससे प्रेम, जासो प्रीति जिससे प्रेम किया वही प्रेम व्यवहार में एकदम निष्ठुरता का परिचय दे रहा। जासो प्रीति ताई निठुराई सो निपट नेह। विरहिणी नायिका अपनी सखी से उल्हाने के रूप में कह रही है कि जिससे प्रेम किया वही प्रेम व्यवहार में एकदम निष्ठुरता का परिचय दे रहा है, तो फिर कैसे करी जिए जरन सो जताइए। तो फिर हृदय की विरह वेदना, जी यानी हृदय, जरन यानी वेदना, हृदय के जलने का दुख किस तरह बताया जाए, किस प्रकार से अभिव्यक्त किया जाए। महानिर्दयी दई कैसे के जीवाऊं जी, वेदना की बढ़वारी कहाँ लो दुराइए।
ऊपर वाले में कह रही हैं कि जिससे प्रेम व्यवहार किया, वही एकदम निष्ठुरता का परिचय दे रहा है। तो फिर हृदय की विरह वेदना, हृदय की जलन को किस तरह प्रकट किया जाए, किस प्रकार अभिव्यक्त किया जाए? कहने का आशय यह है कि प्रेम व्यवहार में कठोरता रखने वाले प्रियतम को अपने हृदय की वेदना बढ़ाना बड़ा कठिन कार्य। महानिर्दयी दई कैसे की जीवाऊं जी, वेदना की बढ़वारी कहाँ लो दुराइए। वह प्रियतम तो अत्यधिक निर्दयी है, अथवा मेरा भाग्य बहुत अधिक निर्दयी है, इसलिए मैं अपनी व्यथित आत्मा को कैसे जीवित रख सकूँ तथा वेदना की बढ़ती हुई दशा को भी कैसे छिपा करके वेदना की बढ़वारी कहाँ लो दुराइए। दुराइए यानी छिपाना। यहाँ कह रहे हैं कि मैं अपनी व्यथित आत्मा को कैसे जीवित रख सकूँ तथा वेदना की बढ़ती हुई दशा को भी कैसे छिपा करके रख सकूँ। अपनी दुख के बखान करी बोको रसना के होती ए पे कहूँ वाको मुख देख न न पाइए। अपनी विरह व्यथा का वर्णन करने के लिए यदि जीभ होती तो भी उस निर्दयी प्रीतम का मुख क्या कहीं देखना न चाहती। मेरा भाग्य रात दिन लेश मात्र भी चैन कैसे पा सकता है, अर्थात रात दिन उसे आराम नहीं मिल रहा है। ये सारा दोष मेरे निर्दयी प्रियतम का है। रैन दिन चैन को न लेस कहूँ पे बाग, आप नहीं ऐसे दो काई दो लगाइए। कह रहे हैं कि मेरा भाग्य रात दिन लेश मात्र भी शांति प्राप्त नहीं कैसे पा सकता है, अर्थात रात दिन उसे चैन नहीं मिल पाता है। ये सारा दोष निर्दयी प्रियतम का है, तो फिर इसका दोष अपने ऊपर न जाने कैसे लगाया जा रहा है। कहने का आशय यह है कि विरह वेदनाएं मानसिक अशांति का मूल कारण निष्ठुर प्रियतम का कठोर व्यवहार है, परंतु इसका दोष हम पर लगाया जा रहा है, जो कि बिल्कुल ठीक नहीं। विरहिणी नायिका ने प्रीतम को निष्ठुर और निर्दयी बताया है, क्योंकि वह उससे प्रेम करके दूर चला गया है। अनुप्रास और काव्यलिंग अलंकार है, कवित छंद है, ब्रज भाषा है, माधुर्य गुण है और यहाँ उपालंभ स्वरूप नायिका अपने प्रियतम से कहती है।
बोरत सांझ कानन और निहारती, बावरी ने कुन हारती, साँझते भोरलो तारनी ताकिबो तारन सो इक तारन टारती। जो कहूँ भावतो दीठी परे घन आनंद आसुनी अवसर गारती। मोहन सोहन जोहन की लगिए रहे आखिन के मन आरती। आखिन के उर आरती। घनानन्द यहाँ ऐसी नायिका का चित्रण किया है जो कि प्रियतम की लगातार प्रतीक्षा करती है, परंतु उसके सामने आ जाने के कारण आने पर निरंतर अश्रुधारा प्रवाहित होने के कारण उसके दर्शन नहीं कर पाती है, उसी का यहाँ चित्रण किया। बोरते सांझलो कानन और नियारती, बावरी ने कुन हारती। बावड़ी, वह अपने प्रियतम के प्रेम में बावली हो गई है। कवि घनानन्द वर्णन करते हैं कि विरहिणी नायिका सुबह से लेकर के शाम तक जंगल से आने वाले रास्ते की ओर देखती है और वह बावली सी हुई थोड़ा भी नहीं थकती है, थोड़ी बहुत भी नहीं हारती है। वह लगातार जंगल से आने वाले उस रास्ते की ओर देखती रहती है कि इस रास्ते से मेरे प्रियतम कृष्ण गोचारण के उपरांत संध्या के समय लौट करके घर आए। सांझते भोरलो तारनी ताकिबो तारनी सो एक तारन टारती। इसी प्रकार वह सायकाल से लेकर सुबह होने तक सारी रात तारों को एक नज़र से देखती रहती है और पुतलियों से एक तक देखते रहने पर भी तारों को देखना नहीं छोड़ती। जो कहूँ भाव तो दीठी भरे घन आनंद आसुनी अवसर गारती। यदि संयोगवश उसे अपने प्रियतम दिखाई भी देते हैं, अर्थात उसकी दृष्टि में पड़ते हैं, तो सतत रूप से आँखों से बहने वाले आंसुओं के कारण वह अवसर भी गंवा देती है, वह मौका भी चला जाता। कहने का भाव यह है कि लगातार अश्रु वर्षण होने से उसकी नज़रें धुंधली पड़ जाती है तथा प्रियतम को वह देख भी नहीं पाती। मोहन सोहन जोहन की लगी रहे आखिन के उर आरती।
कवि घनानंद कहते हैं कि उस विरहिणी नायिकी की दशा बड़ी विचित्र वह प्रियतम कृष्ण को सामने देखने के, अपने सम्मुख देखने की प्रबल इच्छा रखती है। उसकी आँखें उस ओर लगी रहती है तथा मन में देखने की लालसा सदा बनी रहती है। उसके मन में कृष्ण को देखने की पीड़ा सदैव विद्यमान रहती है। यहाँ यमक अलंकार है, अनुप्रास अलंकार है, काव्यलिंग अलंकार है, छवैया छंद है, ब्रज भाषा है और नायिका दर्शन करके भी अदर्शन हो जाती है, क्योंकि जब उसके सम्मुख प्रियतम होते हैं तो सतत बहने वाली अश्रुधारा के कारण आँख नज़रें धुंधली पड़ जाती है और वह अपने प्रीतम को देख नहीं पाती। बाए अति निठुर मिटाए पहचान डारी, याही दुख हम जक लागी हाय हाय है। तुम तो निपट निर्दयी गई भूली सुधी, हमें सूल सैलनी सो क्यों न भुलाए है। मीठे मीठे बोल बोली ठगी पहले तो तब, अब जिए जारत कहो तो कौन न्याय है। सुनी है कि नहीं ये प्रकट कहावती, झुकाहू कल पाए है सो कैसे कल पाए है। अंतिम लाइन में यमक अलंकार है, जो दूसरों को तड़फाता है वह भला कैसे शांति प्राप्त कर सकता है। प्रस्तुत पद्यांश रीतिकालीन रीति मुक्त काव्य धारा के कवि घनानंद द्वारा रचित घनानंद कवित्त में से लिया गया है और इसमें विरहिणी नायिका अपने प्रियतम को अपनी ओर आकर्षित करने का प्रयास करते हुए कहती है कि भय अति निठुर मिटाए पहचानी डारी, याही दुख हमें जक लागी हाय हाय है। हे प्रियतम, तुम तो अत्यंत निष्ठुर कठोर हो गए हो और अब तुमने हमसे पहचान, अपनी पहचान को भी मिटा दिया है और इसी दुख में मुझे हाय हाय लगी हुई है, मुझे हाय हाय के साथ पीड़ा लगी हुई। तुम तो निपट निर्दयी गई भूली सुधी, हे प्रियतम तुम तो अत्यंत निर्दय हो इसलिए तुम्हें हमारी जरा भी सुध नहीं है, हमारी जरा भी याद नहीं है। हमें सूल सैलनी सो क्यों न भुलाए है, किंतु हमें तो तुम्हारे प्रेम के कारण विरह वेदना की कछक बरसे की सुबन के समान कष्ट दे रही है, उसे हम कैसे भूल सकते हैं। मीठे मीठे बोल बोली ठगी पहले तो तब, अब जिए जारत कहो दो कौन न्याय है। पहले हमसे प्रेम करते समय, अब या तब यानी संयोग काल में, पहले हमसे प्रेम करते समय में संयोग काल में तुमने मीठी मीठी बातें कह कर के हमें ठग लिया, अपने प्रेम के जाल में फंसा लिया और अब स्वयं हमसे दूर रहकर हमारे हृदय को वियोग की अग्नि में जला रहे। अब जिए जारत कहो तो कौन न्याय है। अब यानी वियोग काल, अब वियोग काल में हमारे हृदय को जला रहे हो, वियोग की आग में जला रहे हो, बताओ ये कौन सा न्याय है। अर्थात तुम्हारा ये व्यवहार अत्यंत कठोर, छल और कपट से परिपूर्ण और अन्याय से युक्त। सुनी है कि नहीं ये प्रकट कहावती, झुकाऊ कल पाए है सु कैसे कल पाए है। घनानन्द जी कहते हैं कि तुमने ये प्रसिद्ध कहावत सुनी है अथवा नहीं कि जो किसी को तड़फाएगा भला वह कैसे शांति प्राप्त कर सकेगा। सुनी है कि नहीं ये प्रकट कहावती, झुकाहू कल पाए है सु कैसे कल पाए है। तुमने ये प्रसिद्ध कहावत सुनी है अथवा नहीं कि जो किसी को तड़फाएगा भला वह कैसे शांति प्राप्त कर सकेगा। कहने का अर्थ यह है कि जो दूसरों को जानबूझकर कष्ट पहुंचाता है उसे भी किसी प्रकार की सुख शांति भला कैसे मिल सकती है, अर्थात उसे भी अपने कर्मों का फल अवश्य भोगना पड़ता है। यहाँ नायिका ने ये कहा है कि काऊ कल पाए है सो कैसे कल पाए है, जो दूसरों को तड़पाता है भला वह अपने जीवन में कैसे शांत और चैन से रह सकता है। व्यंग्यात्मक स्वर है।
अनुप्रास अलंकार है, यमक अलंकार है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, छंद कवित है, जिसके प्रत्येक चरण में इकतीस वर्ण होते हैं और भाषा ब्रज है। तब का मतलब संयोग काल है और अब का मतलब वियोग काल है। संयोग काल में तो मीठे मीठे बोल बोल करके नायिका कह रही है कि मुझे ठगा, और अब वियोग में हमारे हृदय को विरह की अग्नि में जला रहे हैं। बताओ ये कहाँ का न्याय है। धन्यवाद।